हे एवरीवन आज आप सबके लिए लेके आ रखा हूँ मैं कुछ कॉमन मिस्टेक्स और जो हम डेली इंग्लिश बोलते टाइम करते हैं और कहीं ना कहीं ये मिस्टेक्स आपने सुनी भी होंगी और आप लोगों ने की भी होंगी। तो चलिए आज ये कॉमन मिस्टेक सीखते हैं Study Up के साथ और जुड़े रहिए हमारे इस चैनल के साथ और देखते रहिए हमारी रोज की नई वीडियोस। तो चलिए सीखते हैं कुछ कॉमन मिस्टेक्स। पहला सेंटेंस है यहाँ पे I have visited Niagara Fall last weekend. अब जब कहीं पे देखो पास्ट में कुछ चीज लिखी हो तो वहाँ पे देखो वो सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में नहीं आ सकता है, वो हमेशा पास्ट सिंपल टेंस में आएगा। जैसे यहाँ पे लिखा I visited Niagara Falls last weekend, तो ध्यान रखना यहाँ पे ये पास्ट सिंपल टेंस में इसलिए गया क्योंकि हम लोगों ने क्या किया यहाँ पे, यहाँ पे हमने सेकंड फॉर्म का यूज इसलिए किया क्योंकि यहाँ पे हमने लास्ट वीकेंड के बारे में बात कर रहे हैं। आज का हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है the woman which works here is from Japan. जो औरत यहाँ पे काम करती है वो कहाँ से? जापान से। तो the women, देखो जो विच है वो नॉन लिविंग थिंग को इंडिकेट करता है, बट लिविंग के लिए हम क्या यूज करेंगे? हु का यूज करेंगे, विच का यूज नहीं करेंगे हम, ठीक है। तो यहाँ पे जो के सेंस में हम हु का यूज करेंगे, विच का यूज नहीं करेंगे। देखो मैंने बोला जो कलर तो which colour, पर जो इंसान which person, ठीक है, तो वहाँ पे which person ही आएगा, सॉरी वहाँ पे क्या आएगा who person, who is sitting here, जो यहाँ पे बैठे हैं। तो जब हम लिविंग के बारे में बात करेंगे वहाँ पे हमारा हु आ जाएगा। नेक्स्ट सेंटेंस है हमारा she is married with a dentist. देखो जब हम मैरिड के बारे में बात करते हैं तो उसके साथ कभी विद का यूज हम नहीं करते हैं। मैरिड के बाद हमेशा क्या यूज करेंगे हम? टू का यूज करेंगे। तो she is married to a dentist. Married के साथ कभी भी हमें विद का यूज नहीं करना है, तो हमेशा क्या यूज करना है? टू का यूज करना है। गॉट it? Now आज का हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है he was boring in the class. He was boring, देखो बोरिंग एक कंडीशन है, तो कंडीशन हमेशा थर्ड फॉर्म में आती है, ठीक है। तो क्लास में क्या हुआ, वो बोर हुआ था, तो he was bored in the class, मतलब वो क्लास में क्या हुआ, बोर हुआ, ठीक है। जैसे मैं थक गया, तो ये जो कंडीशंस होती हैं, कुछ कंडीशंस क्या है जिनकी हम थर्ड फॉर्म यूज करते हैं, इसीलिए यहाँ पे बोर की थर्ड फॉर्म बोर्ड आ जाएगी, बोरिंग नहीं आ जाएगी, ठीक है। नाउ नेक्स्ट सेंटेंस हमारा I must call to him immediately. अब ध्यान रखना मस्ट के बाद कभी टू का यूज नहीं कर सकते हम, मस्ट के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे। I must call him immediately, क्या यूज करेंगे हम? I must call him immediately. तो मस्ट के बाद कभी भी टू नहीं आएगा हमारा प्रेपोजिशन, ध्यान रखना मस्ट एक मॉडल वर्ब है, उसके बाद सीधे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। Every students like the teacher. Now यहाँ पे एक और मिस्टेक है, एवरी के साथ हमेशा सिंगुलर नाउन का यूज किया जाए, कभी प्लूरल नाउन का यूज नहीं किया जाएगा, और जो एस आएगा वो वर्ब में आएगा। Every student likes the teacher, तो एवरी हो गया, ईच हो गया, इनके साथ हमेशा जो नाउन आएगा आगे वो सिंगुलर नाउन आ जाएगा।
So although it was raining but he had the picnic. देखो जब आपने ऑल्दो को यूज कर दिया है, एक प्रेपोजिशन आपने स्टार्टिंग में यूज कर दिया है, अब दोबारा एक और प्रेपोजिशन लेके आ रहा है जो कि बट है, यहाँ पे हम बट का यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमने ऑल्दो का ऑलरेडी यूज कर दिया है। तो although it was raining we had the picnic, right. आज का हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है I enjoyed from the movie. देखो I enjoyed from the movie, यहाँ पे सेंटेंस बिल्कुल गलत है, फ्रॉम प्रेपोजिशन लगा नहीं सकते हम यहाँ पे। क्यों नहीं लगा सकते भाई? क्योंकि देखो I enjoyed the movie, देखो हम मूवी से एंजॉय नहीं करते, हम मूवी को एंजॉय करते हैं, राइट। तो वहां पे देखो मूवी, ये जो फ्रॉम है यहाँ पे अननेसेसरी लगा रखा है, इसलिए यहाँ पे फ्रॉम प्रेपोजिशन नहीं लगाना आपको, ये इस चीज का हमें ध्यान रखना है। नाउ आज की हमारी नेक्स्ट मिस्टेक है I look forward to meet you. देखो लुक फॉरवर्ड मतलब होता है जब आप क्या होते हो, किसी को मिलने के लिए बेकरार होते हो या किसी को मिलने के लिए आप एक्साइटेड होते हो, तो वहां पे हम क्या करते हैं, मैं मिलने के लिए बेकरार हूं आपसे या मिलने के लिए तरस रहा हूं, वहां पे हम क्या यूज करेंगे, look forward. I look forward to your reply, ठीक है। Now look forward के बाद जब हम ठीक एक वर्ब लगाएंगे उसमें आईएनजी फॉर्म आती है, कभी भी फर्स्ट फॉर्म नहीं आएगी। इस चीज का आप लोगों को ध्यान रखना है। जब भी आप लुक फॉरवर्ड का यूज करें तो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अच्छा, I like verb की फर्स्ट फॉर्म के साथ लुक फॉरवर्ड के साथ जब भी हम लुक फॉरवर्ड टू का यूज करेंगे तो हमेशा ध्यान रखना आगे आईएनजी फॉर्म आपको लगाना है। Now I like ice cream very much या I like very much ice cream. देखो जो वेरी मच है वो हमेशा लास्ट में आता है, कभी भी स्टार्टिंग में नहीं, मतलब सेंटेंस के बीच में नहीं लगा सकते आप, वो आपके ठीक बाद नहीं लगा सकते हैं। तो आप क्या बोलेंगे, I like ice cream very much. तो आपको हमेशा वेरी मच कहाँ लगाना है, सेंटेंस के लास्ट में लगाना है, ठीक है। नाउ तो आज की इस क्लास में हमने कुछ कॉमन मिस्टेक सीखी हैं। जब भी आप इंग्लिश बोलोगे, इंग्लिश बोलते टाइम इन चीजों को आपको बिल्कुल ध्यान रखना है, कहाँ पे आप मिस्टेक्स कर रहे हो। होप सो आज की क्लास आपको पसंद आई हो। मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में। बाय the time हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।